Brought to you by iTill.
Janata Dal United यानी JDU के सीनियर लीडर kc tyagi ने 1 सितंबर को पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता के पद से इस्तीफा दे दिया है। पार्टी नेतृत्व को लिखे लेटर में kc tyagi ने इस फैसले के लिए व्यक्तिगत कारणों का हवाला दिया है। kc tyagi ने बिहार के मुख्यमंत्री और अपनी पार्टी के प्रमुख नीतीश कुमार को अपना इस्तीफा सौंपते हुए लिखा, पार्टी के राष्ट्रीय अधिवेशन के अवसर पर भी मैंने संगठनात्मक जिम्मेदारियों से मुक्त करने का निवेदन किया था। वो आगे लिखते हैं कि आपने महसूस किया होगा कि पिछले कई महीनों से मैंने टीवी चैनलों पर चल रही बहस से खुद को दूर कर रखा है। आपसे अनुरोध है कि दूसरे कामों में व्यस्त होने के चलते मैं पार्टी के प्रवक्ता के पद के साथ न्याय नहीं कर पा रहा हूं। आप मुझे इस जिम्मेदारी यानी पार्टी प्रवक्ता की जिम्मेदारी से मुक्त करने का कष्ट करें। बिहार सरकार की उपलब्धियों के प्रचार प्रसार के लिए मैं हमेशा उपलब्ध रहूंगा। वहीं जनता दल यूनाइटेड ने एक प्रेस विज्ञप्ति के जरिए ये बताया है कि राजीव रंजन प्रसाद को पार्टी का नया राष्ट्रीय प्रवक्ता बनाया गया है।
उन्होंने निजी और व्यक्तिगत कारणों से इस्तीफा दिया है। पार्टी के वरिष्ठ नेता हैं और पार्टी के साथ हैं। जहाँ तक हमारी नियुक्ति का सवाल है तो पार्टी ने पूर्व में भी जो भी जवाबदेही दी है उसको ईमानदारी के साथ मैंने पूरा करने का काम किया है। उस पत्र में ऐसी कोई नाराज़गी उन्होंने नहीं दिखाई है और बल्कि उन्होंने समय समय पर अपना योगदान देते रहने का निश्चय भी दोहराया है। इसलिए इस तरह की बातों का कोई औचित्य नहीं है।
हालांकि पार्टी सूत्रों का कहना है कि ये इस्तीफा अलग अलग मुद्दों पर उनके हालिया बयानों से नेतृत्व की नाराजगी के चलते दिया गया है। ऐसा कहा जा रहा है कि kc tyagi ने कई मुद्दों पर पार्टी लाइन से हटकर बयान दिए हैं, वो भी पार्टी नेताओं से बात किए बगैर। kc tyagi के बयानों के कारण एनडीए में मतभेद की बातें भी हो चुकी हैं। सूत्रों के मुताबिक kc tyagi ने इस्तीफा दिया क्योंकि पार्टी नेतृत्व को लगा कि उनके बयान पार्टी लाइन से अलग हैं। विदेश नीति के मुद्दे पर kc tyagi ने इंडिया गठबंधन के नेताओं के सुर में सुर मिलाते हुए इजरायल को हथियारों की सप्लाई रोकने के लिए साझा बयान पर साइन कर दिए थे। उन्होंने केंद्र से भी इजरायल को हथियारों की सप्लाई रोकने का आग्रह किया था और कहा था कि भारत गाजा में शांति और युद्ध विराम का समर्थन करता है। इसके अलावा लेटरल एंट्री के मुद्दे पर यूनिफॉर्म सिविल कोड, वक्फ बिल और SC/ST आरक्षण पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले को लेकर भी kc tyagi ने बिना पार्टी के साथ चर्चा किए और पार्टी लाइन से अलग बयान जारी किया था। वो कई बार अपने निजी विचार पार्टी के विचारों की तरह बताकर पेश कर चुके हैं। आपको बताते चलें कि 73 साल के किशन चंद्र त्यागी यानी kc tyagi nitish kumar की पूरी राजनीतिक यात्रा में उनके साथ रहे हैं और उन्हें पार्टी का एक प्रमुख चेहरा माना जाता है। वो 2013 से 2016 तक बिहार से राज्यसभा सांसद रहे और 1989 से 1991 तक हापुड़ निर्वाचन क्षेत्र से लोकसभा के सदस्य भी रहे हैं।
त्यागी जो हैं, kc tyagi jdu के मुख्य महासचिव और राष्ट्रीय प्रवक्ता के तौर पर कार्यरत थे। वो उद्योग पर संसदीय स्थायी समिति के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। इस्तीफे के संबंध में चल रही बातों को लेकर अभी तक kc tyagi की ओर से कोई विस्तृत प्रतिक्रिया नहीं आई है, सिवाय उनके इस्तीफे का जो लेटर जारी हुआ है उसके। इस पूरी खबर पर आपकी जो भी राय है आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आपके लिए तमाम जानकारी लेकर आए थे हमारे साथी ज्योति। मेरा नाम है विकास वर्मा। देखते रहिए The Lallantop। शुक्रिया।